हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Impossible creativity चैनल पे। आज के video में हम सभी बात करने वाले हैं कितने केवी की Brushless motor के साथ आप कितने इंच का या फिर कितने साइज़ का propeller यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, होता क्या है कि कभी-कभी हम अपने ड्रोन को बनाते हैं या फिर हम जब घर बैठे ड्रोन को डिज़ाइन करते हैं तो अक्सर होता है कि हमारा प्रॉब्लम आता है कि हमारा मोटर ओवर हीट हो रहा है या ESC ओवर हीट हो रहा है या फिर मोटर परफेक्ट थ्रस्ट नहीं जनरेट कर पा रहा। तो इन सभी में प्रॉब्लम होती है हमारे मोटर propeller और ESC के सिलेक्शन में, ठीक है ना। तो ESC के लिए एक कॉमन एरा होता है, एक कॉमन क्राइटेरिया होता है कि यदि इतने एम्पेयर का ESC है तो इतने केवी का मोटर यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, आज के video में हम सब इन इन्हीं सभी चीज़ों में बात करने वाले हैं कि कितने केवी के Brushless motor के साथ कितने एम्पेयर का ESC यूज़ करें और कितने साइज़ का propeller हम यहाँ पे यूज़ करें। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं बा-, पहली बात तो क्लियर करना चाहता हूँ कि आप जब अपनी मोटर को परचेस करते हैं तो वहाँ पे लिखा होता है कि ये मैक्सिमम थ्रोटल में कितना करंट ड्रॉ करेगी। तो अबाउट आपको उससे, उससे आपको मीन्स फॉर एग्जांपल आपकी कोई Brushless motor है जो कि 15 एम्पेयर का मैक्सिमम करंट ड्रॉ कर सकती है, तो आपको जो ESC लेना है उससे 5 या 6 एम्पेयर ज़्यादा ही लेना है। हो सकता है दो गुना भी हो। फॉर एग्जाम्पल 15 एम्पेयर है तो आप 30 एम्पेयर तक का ESC ईजिली यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा। पर एकदम एग्जैक्टली उतने ही एम्पेयर का ESC नहीं लेना है क्योंकि उससे आपका ESC बर्न हो सकता है, क्योंकि जब ESC अपनी मैक्सिमम कैपेबिलिटी पे चलता है तो काफ़ी ज़्यादा heating होती है। इसलिए आपको अपने मोटर का जो मैक्सिमम करंट ड्राइंग रेट है उससे ज़्यादा ही लेना है। आपको ESC का जो जितने एम्पेयर का ESC लेंगे उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही लें, दो गुने तक चलेगा पर उससे अधिक ना जाएं। ऐसा ना हो कि आपका ESC पावरफुल हो जाए और आपका मोटर बर्न हो जाए। तो दोस्तों, यहाँ पे हम 100 केवी के Brushless motor के साथ 2815 या 3090 तक के propeller यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपका मतलब यहाँ पे जो 28 है वो इंच है, तो यहाँ पे 28 इंच, 28 इंच का propeller, 29 इंच, 30, 31 तक के propeller आप यूज़ कर सकते हैं। वैसे आपके मोटर में लिखा होता है, यदि आपका ब्रांडेड मोटर है तो उसमें लिखा होता है कितने इंच तक का propeller आप यूज़ कर सकते हैं। जो नॉर्मली क्राइटेरिया होता है 100 केवी के Brushless motor में अबाउट 28 से 30 इंच, कहीं कहीं 27 इंच का और कहीं कहीं तो 32 इंच तक भी ये चला जाता है। यहाँ पे हम 200 केवी के Brushless motor के साथ नॉर्मली 20 इंच का propeller यूज़ कर, कर सकते हैं और on an average branded motor में चला जाता है ये अबाउट 22 इंच तक की साइज़ का। 300 केवी के Brushless motor के साथ बात करें तो यहाँ पे हम 19 इंच का या फिर 20 इंच का जो ब्रांडेड मोटर है, जो हाई पावर मोटर है, मतलब जिनमें बर्न आउट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है, या फिर 18 इंच का इसी के आसपास, मतलब एक दो नंबर आगे चलेगा बट काफ़ी हाई और काफ़ी लो भी नहीं चलेगा। अदरवाइज काफ़ी लो होगा तो थ्रस्ट नहीं जनरेट होगा, काफ़ी हाई होगा तो आपका मोटर हीट होगा या फिर ESC हीट होगा, जिससे आपके ड्रोन में या फिर आप जो भी प्रोजेक्ट बना रहे हैं उसमें प्रॉब्लम आएगी।
अब यहाँ पे 400 केबी के Brushless motor के साथ हम 15 से 17 इंच तक का propeller यूज़ कर सकते हैं। 600 केबी के Brushless motor के साथ 15 से 16 इंच तक के प्रोपेलर्स को यूज़ कर सकते हैं। 800 केबी के Brushless motor के साथ 11 से 12 इंच तक के प्रोपेलर्स को हम यूज़ कर सकते हैं। 1000 केबी के Brushless motor के साथ हम 8, 9 या 10 इंच तक के propeller को यूज़ कर सकते हैं। कहीं कहीं 11 इंचेस भी होता है, बट मैंने प्रैक्टिकली टेस्ट किया है गोल्डन Brushless motor में 11 इंच का propeller काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। बात करते हैं 1200 केवी के Brushless motor के साथ 8 से 9 इंच का propeller यूज़ कर सकते हैं। 1600 केवी के Brushless motor के साथ अबाउट 7 इंच तक का propeller आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर 8 इंच तक का, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाई नहीं रखना, मीन्स 8 इंच तक का आप यूज़ कर सकते हैं 1600 केवी के Brushless motor के साथ। अब यहाँ बात करते हैं हम 2000 केवी के Brushless motor के साथ 5 से 6 इंच का ही propeller यूज़ करिए, इससे बड़ा मत यूज़ करिए वरना आपका motor जल जाएगा या फिर आपका ESC ही जल जाएगा। अब बात करते हैं 2300 केवी के Brushless motor के साथ, तो इसके साथ हम 5 इंच तक का propeller यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं 2600 केवी के Brushless motor के साथ, तो इसके साथ हम 4 इंच तक का propeller को यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं 3000 केवी के Brushless motor के साथ, तो यहाँ पे हम इसमें 3 इंच तक के propeller यूज़ कर सकते हैं। इससे भी हाई केवी के Brushless motor आते हैं और उनमें और भी माइक्रो प्रोपेलर्स होते हैं, पर मैंने यहाँ पे उन कॉमन केवी रेटिंग्स को बताया है जो हम नॉर्मली अपने Drones पे यूज़ कर सकते हैं, मीन्स जो हम अपने नॉर्मली होममेड Drones पर यूज़ कर सकते हैं वो करते हैं, उन चीज़ों को मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। जनरली होता क्या है दोस्तों कि हम कहीं पे भी ऑनलाइन देखते हैं कि भाई ऐसा 2200 केवी की Brushless motor के साथ 11 इंच का propeller बेच रहा है कोई भी, तो ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिकली 2200 केवी की Brushless motor के साथ आप 5-6 इंच का propeller यूज़ करिए, 5 इंच का propeller यूज़ करिए। आप वहाँ पर 11 इंच का propeller, 10 इंच का propeller यूज़ करेंगे तो ऑफकोर्स आपका ESC जलेगा ही जलेगा। ये आप मैंने प्रैक्टिकली टेस्ट किया है गाइस, मैंने 1400 केवी के Brushless motor के साथ 1045 का propeller यूज़ किया था और उस, उस टाइम ESC में जो heating हुई थी उसे मैं ही बता सकता हूँ, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता कि लगा कि ESC जल जाएगा। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके साथ ना हो, इसीलिए मैं यहाँ पे इस video को आप तक पहुँचा रहा हूँ। तो अगली बार से अगर हम, अगर आपके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप एक बार पहले कंफर्म कर लें आपको कितने केवी की motor के साथ कितने इंच का propeller यूज़ करना चाहिए और आपका motor का जो ड्राइंग करंट है वो कितना है, उसके हिसाब से आप ESC को परचेस करें। तो दोस्तों उम्मीद है आज की video अच्छी लगी हो। video अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, video को लाइक करिए। मिलते हैं किसी नए video में किसी नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।